मेरे परिवार जनों, बदलते हुए समय के साथ विकास के रोजगार के नए नए सेक्टर्स भी बनते हैं। आज से 50-60 साल पहले कोई इतनी बड़ी IT इंडस्ट्री के बारे में सोच भी नहीं सकता था। आज से 30-35 साल पहले सोचल मीडिया भी एक कलपना भरी था। अब दुनिया में एक और बड़ा सेक्टर बन रहा है जिसमें भारत के लिए असीम संभावना हैं। ये सेक्टर हैं कॉन्फरेंस टूरीजम का। पूरी दुनिया में कॉन्फरेंस टूरीजम इंडस्टी पचीस लाग करोड से भी जादा है। हर साल दुनिया में 32,000 से भी जादा बड़ी एक्जिबिशन लगती हैं, एक्ष्पो होते हैं। आप कलपना कर सकते हैं। जिस देश की आबादी 25 करोड होगी लोग वहां भी कर देते हैं। यहां तो 140 करोड की आबादी है। जो आएगा वो माला माल हो जाएगा। बहुत बड़ा मार्केट है। कांफरेंस टूरिजम के लिए आने वाले लोग एक सामान ने टूरिस्ट की अपेक्षा कई गुना ज्यादा पैसा खर्च करते हैं। इतनी बड़ी इंड़स्टी में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ एक परसेंट है। भारत की ही अनेकों बड़ी कंपडियां हर साल अपने इवेंट्स बहार करना के लिए मजबूर हो जाती है। आप कलपना कर सकते हैं कि देश और दुनिया का इतना बड़ा मार्केट हमारे सामने हैं। अब आज का नया भारत खुद को कांफरेंस टूरिजम के लिए भी तैयार कर रहा है। और साथियों आप सब जानते हैं एडवेंचर टूरिजम एडवेंचर टूरिजम वही होगा जहां एडवेंचर के साधन संसाधन हो। मेडिकल टूरिजम वही होगा जहां आधुनिक चिकित्सा सुविदाय हो। स्पिरिचल टूरिजम वही होगा जहां एतियासिक धार्मिक स्पिरिचल अक्टिविटी हो। हेरिटेज टूरिजम भी वही होगा जहां हिस्ट्री और हेरिटेज का बहुल्य हो। इसी तरह कॉंफरेंस टूरिजम भी वही होगा जहां इवेंट्स के लिए मिटिंस के लिए एक्जिबिशन के लिए जरूरी साधन संसाधन हो। इसलिए भारत मंडपम और यशो भूमी यह ऐसे सेंटर हैं वह बिल्ली को कांफरेंस टूरिजम का सबसे बड़ा हब बनाने जा रहे हैं। अकेले यशो भूमी सेंटर से ही लाखों युवाओं को रोजगार मिलने की संभावना है। यशो भूमी भविश्य में एक ऐसा स्थान बनेगा जहां दुनिया भर के देशों से लोग इंटरनेशनल कांफरेंस, मीटिंग्स, एक्जिबिशन इन सब के लिए क्यों लगने वाली है। आज मैं दुनिया भर के देशों में एक्जिबिशन और इवेंट्स इंडर्स्टी से जुड़े लोगों को हिंदुस्तान में, दिल्ली में, यशो भूमी में विश्य इस्तुप से आमंत्रित करता हूँ। मैं देश की पूरा पस्तीम उत्तरदख्षेन, हार छेत्र की फिल्म इंडर्स्ट्री, टीवी इंडर्स्ट्री को आमंत्रित करूँगा। आप अपने अवार्ड्स हमारव, फिल्म फस्तिवल यहां आयोजीत करिये, फिल्में के पहले शों यहां आयोजीत करिये। मैं इंटरनेशनल इवेंट्स, कमपनीज, एग्जिमिशन सेक्टर से जुड़े लोगों को भी भारत मंदपाम और यशो भूमी से जुड़ने को आमंत्रित करता ह। मेरा परिवार जनो, मुझे विश्वात है भारत मंदपाम और यशो भूमी यह भारत के आतिथ्य, भारत की स्रेष्टता और भारत की भव्यता के प्रतीक बनेंगे। भारत मंदपाम और ये यशो भूमी दोनों में ही भारतिय संस्कृति और अत्या दुनित सुविधाओं इन दोनों का संगम है। आज ये दोनों भंवे प्रतिश्टान नए भारत की यश्गाथा देश और दुनिया के सामने गा रहे हैं। इनमें नए भारत की आकांच्छाओं का प्रतिमिम्ब भी है जो अपने लिए सबसे बहतरी इन सुविधाएं चाहता है। साथियों मेरे शब्द लिख्ये रखिये। भारत अब रुकने वाला नहीं है। हमें चलते रहना है। नए लक्ष बनाते रहना है। और उन्स नए लक्षों को पाकर के ही चैन से बैठना है। और ये हम सभी के परिशम और परिशम की प्राकास्टां देश को 2047 में दुनिया के सामने डंकी की चोड़ पर विक्सित भारत के रूप में खड़ा कर देंगे। अंकल प्ले करके चलता है। ये समय हम सभी के लिए जूट जाने का समय है। हमारे विश्व करमा साथी मेकिन इंडिया की शान है। और इंटरनेशनल कंवेंशन सेंटर की इस्तान को दुनिया के सामने सोकेश करने का माध्यम बनेगा। हमारे गलिएना के सामने सामने चलता है। और इंटरनेशन smartphones कारा का मात्रा में पादियें।